हेलो दोस्तों, Rozgar Hind में आपका स्वागत है। मैं हूं रिजवान और जैसा कि आपको पता है कि अभी यू एस में यू एस गवर्नमेंट ने एच वन बी वीज़ा और ऐसे बहुत सारे वीज़ा में बैन लगा दिया है, एक्सटेंड कर दिया है थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक। मींस कि आप अभी एप्लीकेशन डालेंगे भी तो अप्रूवल नहीं मिलेगा और जो वीज़ा पहले से हैं जिनके पास में वो रिन्यू नहीं होंगे। और इस तरह में जो इंडियंस हैं वो वहाँ पे अभी फ़िलहाल ट्रैवल नहीं कर सकते हैं और ना ही उनको वहाँ पे इस वीज़ा में जॉब मिलेगी। ये वीज़ा एक्सटेंशन थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार बीस तक के लिए लागू किया गया। उसका रीज़न ये है कि डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि वहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो बहुत ज़्यादा हो रहा है और जो लोकलाइजेशन है सबसे पहले वो करना है। मीन्स कि वहाँ के जो लोग हैं पहले उनको जॉब प्रोवाइड की जाएगी, उसके बाद बाहर के लोगों को देखा जाएगा। लेकिन अगर मैं बात करूँ कि इंडियंस जो यू एस में काम करते हैं I T sectors में सबसे बड़ा योगदान इंडियंस का है। इवन सेवेंटी परसेंट अगर आप देखा जाए तो इंडियंस ही वहाँ पे अप्लाई करते हैं, बाकी चाइना से और अदर कंट्रीज से भी वहाँ पे जाते हैं लोग। अभी आपको बता दूं कि ढाई लाख एप्लीकेशन डाले गए थे यू एस इमिग्रेशन डिपार्टमेंट से, ये इन्फॉर्मेशन है। ढाई लाख एप्लीकेशंस में जो एच वन बी वीज़ा वाले हैं, नॉन इमिग्रेंट वीज़ा होते हैं, ये वर्कर वीज़ा जिसको बोलते हैं, वहाँ पे एक लाख चौरासी हज़ार वीज़ा एप्लीकेशन जो है ये इंडियंस के थे। वहाँ पे बड़ी से बड़ी कंपनी जैसे विप्रो हो गया, टी सी एस जैसी कंपनीज जो है सपोर्ट करती हैं इंडियंस को और ज़्यादातर प्रेफर करती हैं इंडियंस हों वहाँ पे I T sectors में, क्योंकि यहाँ पे इंडियंस जो होते हैं वो काबिलियत उनकी अच्छी होती है और इन्फॉर्मेशन और नॉलेज बहुत अच्छी होती है I T sector में। और फ़ायदा क्या होता है कि जो वहाँ की कंपनीज़ होती हैं, मान लीजिए कि अगर I T sector में इन्फोसिस या टी सी एस कंपनी है और या विप्रो कंपनी है, अगर यू एस के लोगों को हायर करती है तो उनको बहुत ज़्यादा सैलरी देनी पड़ती है, बहुत ज़्यादा कॉस्ट उनको बियर करनी पड़ती है कंपनीज़ को, और इसके लिए वो इंडियंस को हायर करती हैं। इससे फ़ायदा क्या होता है कि वहाँ पे इंडियंस को कम सैलरी में वो हायर कर लेते हैं और उनको ज़्यादा नॉलेज वाले लोग, क्योंकि इंडियंस में I T sector में बहुत सारे लोग यू एस में काम कर रहे हैं, वो लोग मिल जाते हैं। इंडियंस को फ़ायदा क्या होता है, इंडियंस में क्या होता है कि जो इंडिया के कंपैरिजन में यू एस में सैलरी मिलती है वो बहुत अच्छी सैलरी मिल जाती है। तो इस तरह से वहाँ पे इंडियंस अपना पूरा बेनिफिट उठाते हैं। इससे फ़ायदा क्या होता है, ये वीज़ा जो है सात साल के लिए होता है। और इसी वीज़ा में आपको बता दूं कि बड़े बड़े लोग गए हैं जिन्होंने अपना करियर सेट कर लिया यू एस में। एक नाम इंडिया का आता है सुंदर पिचाई, जो आप जानते होंगे गूगल के सी ई ओ हैं, वो भी इसी वीज़ा में गए थे। सत्या नडेला जो माइक्रोसॉफ्ट के सी ई ओ हैं, वो भी इसी वीज़ा में गए थे। और इस तरह से बहुत सारे वीज़ा जो है एप्लीकेशन डाले गए थे और वहाँ जाके उन्होंने अपना करियर बना लिया है। इवन मैं अगर बात करूँ कि जो डोनाल्ड ट्रंप की जो प्रेसिडेंट है वहाँ के, उनकी जो वाइफ हैं वो भी इसी वीज़ा में वहाँ पे गई थी। तो इस तरह से वहाँ पे जाके लोग अपना करियर सेट करते हैं इस वीज़ा में। लेकिन फ़िलहाल जो है उन्होंने अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो बढ़ने की वजह से वहीं पे जो लोग हैं लोकलाइजेशन, जो लोकल के लोग हैं उनको जॉब देने का फैसला किया है। अब मैं आपको बता दूं कि इस फैसले से जो गूगल के सी ई ओ हैं वो बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट हैं और उन्होंने इस को दुख जाहिर किया है इस बात के लिए ट्विटर में ट्वीट करके, और इंडियंस जो लोग हैं उनको सपोर्ट करने की भी बात करी है। और जो एच वन बी वीज़ा जो बैन हुआ है यू एस में, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयज़ का लॉस हो रहा है और जो I T sector के लोग हैं वो कहीं ना कहीं जॉब सर्च कर रहे हैं, जो एप्लीकेशन डाले गए थे वो अप्रूव नहीं हुए हैं। तो इसलिए कनाडा गवर्नमेंट ने और वहाँ के जो सी ई ओ हैं, मॉब स्क्वाड कंपनी के सी ई ओ इरफान राव जी, जिन्होंने अपनी तरफ से जो कोई काम ही यही करते हैं सेक्टर्स में, I T sectors में उनकी बहुत ज़्यादा पकड़ है और जो I T sectors में जिनका टाई अप है, जो अपने प्लेसमेंट करते हैं बहुत ज़्यादा I T sectors में, तो उन्होंने भी ये ऑफर दिया है कि आपको वहाँ पे भी चांस मिल सकता है जॉब का। मैं आपको बता दूं उनका एक ऑफिशियल अकाउंट है, आप चाहें तो लिंक्डइन का ऑफिशियल अकाउंट चेक कर सकते हैं, मैंने डाल दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक, आप वहां पे जाके देखेंगे, उनको मैसेज भी कर सकते हैं। ये भी अनाउंसमेंट किया है कि एक्सप्रेस एंट्री के प्रोग्राम के थ्रू वहां पे जाके आप I T sector में जॉब भी पा सकते हैं। तो आपके लिए ऑप्शन है, कनाडा की तरफ से भी बड़ा ऑफर है और ये बड़ी अपॉर्चुनिटी, क्योंकि उन्होंने कहा है कि अगर आप प्रवासी वहाँ पर नहीं होते हैं, मीन्स कि इमिग्रेंट्स वहाँ पे अगर नहीं होते हैं तो इकोनॉमी बहुत ज़्यादा डाउन हो सकती है, क्योंकि उनको पता है कि जो इमिग्रेंट्स होते हैं वो लो कॉस्ट में काम ज़्यादा करते हैं और उनकी जो इकोनॉमी होती है कहीं ना कहीं उन्हीं की वजह से डेवलप होती है, ग्रो होती है। तो उन्होंने ये पूरी तरीके से सपोर्ट किया है। तो आप अगर चाहें तो कनाडा के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, इस टाइम पे ऑफर खुला हुआ है और ऑप्शंस जो हैं, जो कंडीशंस हैं वो एक्सप्रेस एंट्री के थ्रू आपको अप्लाई करनी पड़ेंगी। हालांकि वहाँ पे भी कंडीशंस हैं। आपको मैं बता दूं कि यू एस गवर्नमेंट ने पचासी हज़ार वीज़ा का कैपिंग लगाई हुई है कि पचासी हज़ार वीज़ा वो हर साल अप्लाई करते हैं, हर साल देते हैं, और जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा इंडियंस होते हैं। तो इस तरह से अगर आप अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं कनाडा में भी, अगर यू एस में ऑप्शन नहीं है तो। हालांकि वो जनवरी जो दो हज़ार इक्कीस आएगी उसमें नए तरीके से इम्प्लीमेंटेशन होगा, वो जो भी अपडेट होगी हम आपको Rozgar Hind के माध्यम से ज़रूर बताएंगे। तो अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें और लाइक भी कर दें। आपको जो भी इन्फॉर्मेशन दी गई है ये सोर्सेज से कलेक्ट करके इन्फॉर्मेशन दी गई है और जो भी जानकारी है मैंने लिंक भी दे दिया है, आप लिंक में जाके डिटेल में भी जानकारी ले सकते हैं कि कनाडा ने जो ऑप्शन दिया है वो क्या है, उसमें क्या कंडीशंस हैं और जो यू एस ने इन्फॉर्मेशन दी है उसकी पूरी डिटेल चाहें तो आप खुद भी पढ़ सकते हैं, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। तो चलिए मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखें अपना, टेक केयर, जय हिंद।